नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं Aarti. आध्यात्मिक गुरु और कथावाचक आसाराम के खिलाफ जब यूपी के शाहजहांपुर में नाबालिग लड़की ने Rape का आरोप लगाया तो उनके भक्त सन्न रह गए। देश विदेश में आसाराम के लाखों भक्त हैं जो उन्हें भगवान की तरह पूजते हैं, उनके बताए नियम कायदों पर चलते हैं। उनके लिए आसाराम किसी भगवान से कम नहीं थे। लेकिन अब जोधपुर की अदालत ने आसाराम को दोषी करार दिया है। ये पहली बार नहीं है जब भगवान के नाम पर लोगों को ठगने वाले बाबाओं पर ऐसे गंभीर आरोप लगे हों। देश में आसाराम जैसे बाबाओं की फहरिस्त काफी लंबी है। करीब 9 महीने पहले ही डेरा सच्चा सौदा के प्रमुख बाबा राम रहीम को पंचकुला कोर्ट ने 2 साध्वियों से Rape के मामले में दोषी ठहराया था और 10-10 साल की सजा सुनाई थी। राम रहीम पर डेरा सच्चा सौदा के आश्रम में 2 गुमनाम साध्वियों ने Rape का आरोप लगाया था। साल 2002 में इन साध्वियों ने पीएम कार्यालय में एक गुमनाम चिट्ठी भेजी और अपने साथ हुए यौन शोषण का जिक्र किया था, जिसके बाद ये पूरा मामला सिरसा की अदालत में भेज दिया गया। आरोप सही पाने के बाद पंचकुला की अदालत ने राम रहीम को 20 साल की सजा सुनाई। दक्षिण भारत के जाने माने धर्मगुरु Swami Nityanand भी यौन शोषण के आरोपों में घिरे होने के साथ साथ जेल भी जा चुके हैं। साल 2010 में उनकी सेक्स सीडी आने के बाद खूब हंगामा हुआ था। आसाराम से जुड़ी और खबरों के लिए आप देखते रहिए।